हम यह triangle बनाएंगे, आपको triangle में dimension दिया हुआ है, आपको base दिया हुआ है, 45 और इधर से 35 and 30 ठीक है, angle हमारे पास नहीं है, तो इसको हम कैसे बनाएंगे, अगर हमारे पास में angle available होता, तो easily हम इसको line command से बना सकते थे लेगिन आप इसको हम कैसे बनाएंगे, और यह एक ऐसी drawing है, जो हमारी generally कहीं भी interview में, यह हमसे पूछ ले जाती है, अगर कहीं भी आप autocad के interview के लिए जाते हैं, तो यह logically drawing है, थोड़ा सा इसको हम सीखेंगे, और interview में पूछी जाती है, ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले आप लेट में आपको यहाँ पे circle लेना है, आपको 30, and right में आपको यहाँ पे circle लेना है, 35, line command लेनी है, और यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पा रहे हमारा यह intersection एक point आ गया है, तो इस intersection point से आप यहाँ पे line draw कर देंगे, right, आप इधर से भी line draw कर देंगे, and अब आपने दोनों circle को यहाँ से delete कर देना है, ओके, आप इसमे dimension चेक करेंगे, dimension में क्या चेक करना है, align, ठीक है, 30, 35, and 40, okay, तो इस तरह से यह बहुत easy है, देखने में hard था, लेकिन बनाने में बहुत easy है, तो इस तरह से हमें drawing का थोड़ा logic समाझना है, इसको हम कैसे बना सकते हैं, okay, तो आप थोड़ा mind लगाएंगे, तो आप practice करेंगे, तो इस तरह की आपको drawing आपको clear होंगी, और हम कहीं भी अगर interview में जाते हैं, तो हमसे इसी तरह के question किये जाते हैं, ठीक है, okay, thank you.